पूरे दिन की हलचल जो रहेगी यारा राजनीती को ले करके तो पहली सरपंचों को ले करके इस तरह की राजनीती पहली राजनीती पहली हल चले उसकी बात की जाए तो जिस तरीके से बात की जाए तो जो सरपंच है उन्होंने सरकार से धने परदेशन करा उन्होंने जो जिस तरीके से सरकार से बात की तो सरकार ने जो कमेंडमेंट सरपंचों से किया कि पांच लाग तक के जो है काम करा सकते लेकिन वो अभी जो है बोला ही था तो बात की जाए तो कल जो है लेटर जारी कर दिया है मुख्यमंत्री की तरफ से सरकार की तरफ से जिस तरीके से जो सरपंच है वो अपने गाओं में जो है लगबग पांच काम जो है पांच लाग के अलग पांच लाग के काम करा सकते तो इससे जो है लगाता जिस तरीके से देखा जाए कि सरपंचों ने रहत की साथ जरूर ल और पांच लाक रूपे तक का जो जो नौटिस है वो जारी यहां पर कर दिया गया थे उसके साथ मैं बतातू कि जिस तरीके से गड़बंदन जो सरकार बीजेपी और जेजेपी कर रही है तो वहीं जेजेपी ने जो है 15 जिलों में बदलाब करते हुए फेल बदल करते हुए पंदरे जिलों के अद्दक्ष जो है यहां पर बदला गया क्योंकि जिस तरीके से बात की जाए तो 2024 की इलेक्शन जो नजज़दी का रहे है उसको देखते हुए लगातार जो है जो नेताओं में है या करेकरताओं में फेल बदले हाँ पर किया जा रहा है लगातार जो राजनेताओं की बात की जाए तो हर पार्टी अपने अपने जो दम खम्यापर दिखाती हुए नजर आ लिए क्योंकि 2024 का इलेक्शन बहुत नजज़दीक आगया अगली साल जो है लेक्शन होने है तो इसको चलते जो कारेकरताओं को मजबूत करना अब यह देखने वाली जो मन्यों मेंसे जो है नाज उठान जो है वो शुरूबात हो चुके लगातार गाडिया यहां पर बढ़ा दी गई है किसान को किसी भी तरीके की कोई समश्या का यहां सामना नहीं करना पड़ा है राहत की सांस यहां पर किसान ले रहे हैं आर्चे ओने जो आनाज खरीदा उनकी भी उठान जो है सरकारह पर लगातार कर रही है इसके साथ साथ मैं बता दूं मौसम विभाग को लेकर के बितिका जिस तरीके से मौसम में जो करबट है हर दो घंटे बाद करबट मौसम लेता हुआ नेजर दिखाई देरा है फर्दावाद में दो घंटे पहले जो है दूप होती है तो दो घंटे बाद देगा जाता है कि घटा ही जो है चारों तरफ चा जाती है तो कहीं न कहीं कहीं जिलों में जो है ओला विस्टी भी हुई है तो इसको लेकर के कहीं दिन में गरम मौसम होता है तो रात में जो है इस तरीके से ठंडा मौसम हो जाता है तो जो चटके पंखे का ही सहरा लेकरके जो कंबल गरम कपडों का भी यहाँ पर सहरा ले रहे तो इस तरीके से देखा जा रहा है कि सरकारी होस्पिटलों में डॉक्टरों की तादा तो लेकर बढ़ती जा रही है तो कहीं ना कहीं जो लोगों की सिकायते वो सर्दी, खांसी, जुखाम इस तरगी की जो बारेल है वो यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जी दिपी का बहुत बहुत शुक्रिया मोनू तमाब जानकारी के लिए और मैरसा जुड़ने के लिए शुले फलाल के लिए इसकार करम में इतना ही मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार